फ्रेंड्स, आज हम सीखेंगे baby corn 65 कैसे बनाते हैं घर पे। ये मसाले वाली ग्रेवी वाली नहीं रहेगी, ड्राई रहेगी, लेकिन खाने में बहुत ही टेस्टी और बहुत फ्लेवरफुल। सबसे पहले हमें baby corn को बॉईल करना है दो से तीन मिनट के लिए। तब तक एक बोल में वन फोर्थ कप मैदा और कॉर्नफ्लोर लेंगे, हल्दी, गरम मसाला, लाल मिर्ची पाउडर, काली मिर्च पाउडर, अदरक लहसुन का पेस्ट, करी पत्ता चॉप करके नमक ऐड करेंगे, साथ ही साथ दो चम्मच तेल ऐड करेंगे और आधा कप पानी ऐड करेंगे और इन सबको हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हमने जो baby corn को बॉईल किया हुआ है ना, उसे निकालेंगे और उसे हम डायरेक्ट इसमें डाल सकते हैं और इसे हम चम्मच से या हाथों से आप मिक्स कर लीजिए। और ये देखिए, इसकी कोटिंग बहुत पतली सी रहती है, बहुत गाढ़ी कोटिंग नहीं रहती है। और अब हम क्या करेंगे ना, फटाफट से हम चटनी बना लेंगे। तो उसके लिए मैंने धनिया और पुदीना पत्ता लिया है, हरी मिर्च लिया है, अदरक और लहसुन लिया है, नींबू का रस, नमक और भूजा चना और साथ ही साथ बर्फ़। बर्फ़ से इसका कलर इंटैक्ट रहेगा। और ये देखिए, हरी चटनी भी बन के तैयार है। यहाँ हम baby corn को तेल में फ्राई करेंगे। तेल को पहले गरम कर लेंगे, फिर मीडियम करके हम इसे फ्राई करेंगे तब तक जब तक ये थोड़ी सी लाल ना हो जाए। इससे क्या होगा ना, ये एकदम क्रिस्पी रहेगी और अंदर वाली जो baby corn है वो भी खाने में सॉफ्ट रहेगी। जैसे जैसे ये ठंडा होगा ये और टेस्टी हो जाएगा। इसके ऊपर हम थोड़ा सा काला नमक ऐड करेंगे और ग्रीन चटनी के साथ सर्व करेंगे। बहुत ही आसान और क्विक रेसिपी है। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो मेरे इस चैनल को फॉलो ज़रूर कीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए और नीचे कमेंट करके बताइए आप कहाँ से मेरी वीडियो को देख रहे हैं।